हेलो दोस्तों आज सबीका मेरी चैनल भगवती क्रेशन में बहुत भग सागत है आज अपनी इस वीडियो में हम नवरात्री के लिए मादुर्गा का लेंगा और पटका ये दोनों बनाएंगे जो हम लेंगा बनाने वाले हैं वो 12 इंच की देवीजी का बनाने वाले हैं यान यह जो मैंने लंबाई रखी है वो 8 इंच रखी है यहां पर यह जो मैंने कमर बनाई है वो 4 इंच की बनाई है और यहां पर यह जो मैंने घेरा रखा है यह 15 इंच का घेरा रखा है अब इस पेस्टिंग बुक्रम के पीस पे हम अपना बेस फैब्रिक जो कि मैंने यहां प वहां चाल हुआ अब देखेगा दोस्तों आपि fancm duh-ापनी कर्यानि कि देखें लिए इते सारी engineering bangs कई यिघ यह जो जो फिया है जिस नाप का यह पीस होगा उसी नाप की सारे पीच होने वाले हैं मैं आपको इस पीस का नाप में बता देती हो यह पट्टी की जो लंबाई है यह दिछए इस पट्टी की पिताई यह गणिए लेंगे देख हु लेंग कर सकते हैं प्लेट आप दोनों तरफ से भर सकते हैं जाहे आप योपर की तरफ से अलग पट्टी प्लेट भरबर फिर यहां पर इस कपड़े पर सिलकर नीची की से इसको सेट कर लिजेगा मुझे जो है वो नीची की तरफ से प्लेट्स भरकर उपर सेट करने में जादा असानी लगती है तो मैं इस तरीके से भरती हूँ, आप चाहें दोनों तरीके से इसमें प्रेट भर सकते हैं, मैं यहाँ पे नीची की तरफ से प्रेट भरकर यहाँ पे इसको रेडी करूँगी, हमें यह सारी पट्टी लगानी है, यहाँ पे टोटल मैंने साथ पट्टी अली है, तो यहाँ फोड़े फोड़े जगों पर इस सारी पट्टियों को अटेच कर लेती है यहां पर मैंने यह रैड कलर की पट्टि लगा दिया है इस पूरे घेर को मैंने साथ पार्ट में डिवाइड किया है 1,2,3,4,5,6,7, इस तरीके से एक पर्क में मैं इसा पर यह रेड कलर की पट्टी लगा लिए हैं अनों धूसरे पर्क के लिए यहाँ पर औरेंज कलरह चू Les चूस करगा ले हूँ हैं इसा इसा तरीके से आएगा दोश्त होगो अब मैं ही हरा के इसा इसा टेल क्नुम्द्थ इस तरीके से दोस्तों मैंने यहापर यह नीचे की तरफ से इन पट्टियों में सिलाई लगा ली है एक के बाद एक पट्टि को मैंने यहापर ले लिया है और उपर की तरफ से इसको सेट करके उपर की तरफ बैल्ट पर भी मैंने एक सिलाई लगा ली है यहापर देखेगा क लेंहें वह लगालिया है और इस लेंगे में corp िवृ यशिया साथ इस लेंगे में देखी के लिपके क्यूद्ध प्रफेंगे टीम्फए जर्कम वाली जर्कम चैन जबैध shaking जूती जर्कम चैन दो इस तरीके से लगा लेती हूं इसके लिए में यहां पर यहां पर यहां पर यहां से घरकन चैन के दो लेयर लगाएंगे उपर की तासे जर्कन चैन की दो लेयर लगाने की बाद और हम यह वाली कौडिया लगाएंगे इसके लिए हाँ पर हम थोड़ा सा गूर लगा लेते हैं कुछ इस तरीके से करके एक-एक करके हम इन कौडियों को लगा देंगे पर यह जो गोल आ रही है यहां से वो आप उपर की तरफ रखेगा और यह नोक वाली आ रही है यह नीचे की तरफ रखेगा इस तरीके से लगाईएगा उपर की तरफ से हमने यह कौडिया लगा ली है अब हम यहाँ पे बीच की तरफ से इस तरीके की देखिएगा दोस्तो यह छोटी वाली जरकन चैने इसके पांच जरकन हम इस कोड़ी के बीच में लगाएंगे कुछ इस तरीके से हम यह जरकन चैन सभी कौड़ियों में लगा लेंगे उपर की तरफ से मैंने कौड़िया लगा ली है जरकन चैन उसके ऊपर लगा ली है अच्छे से सेट हो गई है अब नीचे की तरफ से जो हम डेकोरेशन करेंगे हम यहाँ पर जरकन चैन की लाइन पूरी लाइन के पर दोनों लाइन यहां बना कर चैनर करोई है अब जरकन चैन लगा कर लेंगे और अप जो और चाहें इसमें टेकोरेशन सिर्पी कर सकते हैं नीचे के दर्फ से यहां पर मैंने कॉड़ियों में जरकन चैन लगा दी है और साथे साथ यहां पर बीच में जो एरिया था यह बिल्कुल प्लेन हो रहा था तो मैंने यहां पर थोड़ी से यहां पर कॉड़िया लगा दी है इस तरीके से मैंने यहां पर मातरानी का लेंगा बनाब कर लिया है अब हम देवी जी का पत्का बनाएंगे पत्का बनाने के लिए मैंने यहां पर इस फ्यूस पेपर की पट्ट बनाने के लिए मैंने प्रेस की मदस्ति ड्यूस पंदरा इंच रखी जो इसकी चुडाई इस पट्के में दोनों तरफ एक साही वर्क करेंगे हम, मैं इस तरफ का वर्क बता देती हूं, यहां पर हम नीचे की तरफ लगबग 2 इंच के बराबर, यहां पर हम सारे कलर्स की पट्टी यहां पर अटेश कर लेंगे, यह देखेगा दोस्तों, इस प्रेकार से मैंने इस प पट्के में नीचे की तरफ से उपर की तरफ से निशान लगा कर और यह पट्ट्य में धायंच के लिहां पर लगाई हूई है, इस तरीके से देखेगे हैं, यह थोड़ा सा आगे को निकल ला है, इस तरीके से हमें इसका लुक लाना है, अब इन दोनों की नारुपे हम सिल कितना मुझे ग्लू लगाना है, यहां पर आपर, क्योंकि हम यहां भी डवल चैन यूज़ करेंगे जर्कन की, तो मैंने यहां पर अच्छी सी लेयर लगा ली है, अब ग्लू के उपर हम यह जर्कन चैन इसको चिपका लेंगे, यहां भी मैंने यह दोनों जर्कन चैन वी चुपकाएगे तो आप चाहें तो कौड़ियों के लिए यहां पे ग्लू गंड का भी यूश कर सकते हैं पर मैं यहां पे लूश्यू कर रही हूं है यहां पर मैंने कव्ड़ियों को लगा लिया है एक सेंट्र में कव्ड़ियों लगाई है थीन इधा लगाई है दो आहिं है करो बीच में अर्व design ऊसे emails आपके में आगे चौड़ियु derived आज इस कड़ी को हम इस तरीके से लगा लएंगे पट्के में मैंने दोनो तरफ जरकनचंज लगा लिए जो कि मैंने वी श्यट भी लगा इये यहाँ पर इस सिलाई हो रही है नाट के फडूरिक की उसके लिए मैंने यहां पर इस तरिक़े के पैच श्राइए उस एलाई पर हम यह वाले पैच श लगा देंगे एंवाने कोर्य चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो जाल से शेयर कीजिएगा और वीडियो को पुरह देखने के लिए आप सभी भक्तों का बहुत बहुत धन्यवाद